हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन सिंह और दोस्तों aaj ki video main main आपको बताऊंगा फ्रंट ओपन स्लीट डिज़ाइन कैसे बनाया जाता है विद पाइपिंग। दोस्तों aaj ki video में आपको अगर आप कोई ऐसा कुर्ता बना रहे हो जिसमें आपको फ्रंट में कट रखना है या फिर फ्रंट ओपन स्लीट आपको बनाना है और पाइपिंग भी लगानी है, ये सारी की सारी चीज़ें आपको दोस्तों aaj ki video में सीखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं aaj ki video और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो एक सूट की ऑलरेडी मैंने कटिंग कर रखी है और इस सूट में फ्रेंड्स हमने बनाना है फ्रंट ओपन स्लीट और इसमें दोनों तरफ पाइपिंग लगेंगी। बिल्कुल नॉर्मल सूट की तरह कटिंग होती है, जो चेंजेस होता है सिर्फ ये होता है, आप आपको मैं दिखा देता हूँ। आपको एक पूरा ये वाइट ये जो निशान दिख रहा होगा, ये देखिए चौक से निशान लग रहा है और इस कपड़े को फ्रेंड्स इस प्रकार से आप देख सकते हो मैंने लगभग डेढ़ इंच के करीब इसको मैंने एक्स्ट्रा ले रखा है। और जो पीछे का पोर्शन है आप देखें, ये देखिए पीछे का बिल्कुल बराबर है, लेकिन जब भी आपने फ्रंट में आपने पाइपिंग लगानी हो तो लगभग आपको सवा इंच या फिर डेढ़ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेना है। और ये देखिए मैंने कट भी लगा रखा है और ये दो पार्ट में अलग-अलग होता है। और फ्रेंड्स ये मैंने क्यों लिया है, क्योंकि इसको हमने इतना फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद फ्रेंड्स इस जगह लग जाएगी पाइपिंग। और पाइपिंग आपको जो लगानी है फ्रेंड्स, इस चीज़ का ध्यान रखें हमेशा कंट्रास्ट में लगानी है। और पाइपिंग के लिए आप देख सकते हो मैं इसमें रेड कलर का कंट्रास्ट यूज़ कर रहा हूँ और मैंने इस प्रकार से दो अलग-अलग पट्टी ले रखी है रेड कलर की, ये देखिए बिल्कुल इसके बराबर आपको पट्टी लेनी है। और सबसे पहले आपको फ्रंट के जो दो पार्ट हैं इनको उठा लेना है और बैक पोर्शन को रखना है साइड में। अब मैं आपको बताता हूँ कि सबसे पहले जो आपको पाइपिंग लगानी है वो लगानी कैसे है। ये देखिए ये जो आपको कट दिख रहा है फ्रेंड्स, इस कट पे आप चाहें तो प्रेस भी कर सकते हो या फिर नाखून से इस प्रकार से इसको दबा लें। जितना भी हमने एक्स्ट्रा जो कपड़ा लिया है आप देख सकते हो, इसको मैं नाखून से प्रेस कर रहा हूँ ताकि इसकी एक अच्छी क्रीज बन जाए। ये देखिए अच्छे से इसको मैं प्रेस कर लेता हूँ। और कपड़ा अगर आपके पास कॉटन का है तो नाखून से ही प्रेस हो जाता है, अगर कॉटन का नहीं है तो आप इसको प्रेस से इस प्रकार से सेट कर लें। इसको दूसरी तरफ से देखिए, इसको मैं इधर से भी इस प्रकार से नाखून से प्रेस कर लूँगा और क्योंकि कपड़ा ये कॉटन है और इस वजह से नाखून से ही अच्छी तरह से प्रेस हो जाएगा। ये देखिए यानी कि जितना भी मैंने कपड़ा एक्स्ट्रा लिया था उसको मैंने नाखून से इस प्रकार से प्रेस कर लिया है। अब इसके बाद फ्रेंड्स ये देखिए, अब ये जो किनारी है इसको भी आपने अंदर की तरफ फोल्ड करना है इस प्रकार से, ये देखिए, और इस प्रकार से अंदर की तरफ से फोल्ड हो जाएगा। नाखून से प्रेस हो जाए तो अच्छी बात है, वरना आप इसमें प्रेस का यूज़ करें। अगर आप सिलाई लगाना चाहते हो यहाँ पर तो सिलाई भी लगा सकते हो, कच्ची सिलाई लगा सकते हैं फ्रेंड्स, लेकिन कच्ची सिलाई को के बाद में उधेड़ना पड़ता है तो वो फिर कई बार क्या निशान छोड़ जाती है, इसलिए इसको मैं नाखून से ही प्रेस कर रहा हूँ। ये देखिए इस प्रकार से इसको आपने अच्छी तरह से फ्लैट कर लेना है। अब देखिए दोस्तों इस प्रकार से फ्लैट हो चुका है। अब इसी प्रकार से दूसरे वाले पोर्शन को भी आपने प्रेस कर लेना है। अब उठानी है आपको पाइपिंग। अब पाइपिंग फ्रेंड्स लगानी कैसे है ये देखिए, पाइपिंग के लिए ये जो मैंने इसकी जो चौड़ाई ली है लगभग मैंने ली है इसको दो इंच, आपको दिखाता हूँ नाप के मैं।
दो भी चल सकता है, सवा दो भी चल सकता है, पौने दो भी चल सकता है। ये देखिए, क्योंकि फ्रेंड्स इसको हमने करना होता है इस प्रकार से फोल्ड। ये देखिए, एक बार इसको मैंने यूँ फोल्ड कर लिया, एक बार मैंने इसको यूँ फोल्ड करा और इसको एक बार मैंने यूँ फोल्ड करा। फ्रेंड्स इसको मैंने ज़्यादा फोल्ड इस बार इसलिए किया है क्योंकि इसमें जो पाइपिंग हमने लगानी है इसके अंदर हमने डोरी यूज़ नहीं करनी और पाइपिंग ठोस बने, इसलिए मैंने कपड़े की चौड़ाई ज़्यादा ली है। और अगर आप डोरी वाली पाइपिंग लगाना चाहते हो तो वो भी लगा सकते हो, लेकिन अगर डोरी वाली नहीं लगानी तो कपड़े की चौड़ाई थोड़ी ज़्यादा रखें। जैसे कि मैंने लगभग पौने दो के करीब चौड़ाई ली है। इसको मैंने इस प्रकार से डबल कर लिया। डबल करने के बाद इसको यूँ करा और ये देखिए इस प्रकार से ये ठोस बन चुकी है। अब पाइपिंग को लगाना कैसे ये देखिए, ऑलरेडी इधर से हमने प्रेस कर रखा है और जितनी भी आपको पाइपिंग चाहिए ये देखिए उस प्रकार से इसको रखना है नीचे। और ये देखिए इस प्रकार से आपको आपको बिल्कुल किनारे किनारे पर सिलाई लगानी है और एक सिलाई में ये पाइपिंग लग जाएगी। और फ्रेंड्स ये पाइपिंग लगेगी कैसे, इसके लिए मैं आपको लेके चलता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स मैं आपको दोबारा बता देता हूँ, ये देखिए ये जो पट्टी ली है मैंने रेड कलर की, इसको मैंने इस प्रकार से फोल्ड किया। अब इसको मैंने यूँ फोल्ड कर लिया और इधर से इसको मैंने इस प्रकार से फोल्ड कर लिया। पट्टी ये जो है बिल्कुल अच्छी तरह से गुम हो चुकी है, इसमें आपको कोई भी एक्स्ट्रा धागा नज़र नहीं आएगा। अब इधर से भी मैंने इसको प्रेस कर लिया था। अब ये देखिए इसको मैं रखूँगा इसके नीचे और यहाँ से सिलाई मैं करूँगा स्टार्ट। और सिलाई लगानी बिल्कुल किनारे पर, ये देखिए अब बिल्कुल आसान है। इधर से इसको ऑलरेडी हमने प्रेस कर ही रखा है और ये पट्टी है जो पट्टी को इस प्रकार से बस आपने फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद ये देखिए इसके नीचे इसको इस प्रकार से रखें और केवल एक सिलाई में ही आपकी ये जो है पाइपिंग बहुत आसान तरीके से लग जाएगी। बस इस चीज़ का ध्यान रखना कि पाइपिंग आपकी बराबर हो। ये देखिए फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो आगे के दो फ्रंट पार्ट थे जिसमें एक में मैंने पाइपिंग आपको लगा के दिखा दी और बहुत आसान तरीके से केवल एक सिलाई में ही ये पाइपिंग मैंने लगा दी है। बाकी फ्रेंड्स आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग पाइपिंग मोटी या पतली जितनी चाहते हो रख सकते हो। अब आपको मैं इसका अंदर से लुक दिखाता हूँ, ये इसका अंदर से लुक है। और फ्रेंड्स जिस प्रकार से मैंने ये पाइपिंग लगाई है सेम इसी प्रकार से ये देखिए मैंने दूसरे वाले पार्ट में भी पाइपिंग लगा ली है। अब आप देख सकते हो दोनों ही पल्लों में बहुत आसानी से पाइपिंग मैंने लगा ली है। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ इसका अगला प्रोसीजर क्या है। जब आप इस तरह से पाइपिंग लगा लेते हो, अब हमें ये दो पार्ट हैं, इनको एक साथ अटैच करना है। और एक साथ अटैच करने के लिए अगर आपको नीचे कट रखना है तो फ्रेंड्स उसका थोड़ा सा प्रोसीजर अलग है। अगर कट नहीं रखने तो ये देखिए एक आपको वाइट कलर का इतना बड़ा कपड़ा लेना है, इसकी जो चौड़ाई लगभग तीन साढ़े तीन इंच आप रख सकते हो।
अगर आपको नीचे कट नहीं रखने तो इसको बिल्कुल सीधा सीधा आप इस प्रकार से रख के नीचे सिलाई लगा सकते हो। लेकिन अगर आपको उसके नीचे कट रखने हैं तो उसका प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये जो निशान है, ये मैंने निशान लगाया, इतना तो नीचे से फोल्ड हो जाएगा क्योंकि इसमें हमने नीचे करनी है तुरपाई। उसके अलावा इसके नीचे फ्रेंड्स जो हमने कट रखना है, जनरली जो कट होता है आठ इंच, नौ इंच या दस इंच के बीच होता है, तो इसके लिए हम कट रख लेंगे। फ्रेंड्स ये देखिए आठ इंच, आठ इंच का जो है मैं एक निशान लगा देता हूँ हल्का सा यहाँ पर, ये देखिए, यानी कि इसमें जो नीचे हमने कट रखना है इस प्रकार से ओपन रहेगा नीचे से, ये हो गया आठ इंच इसका कट हो गया। और फ्रेंड्स अब देखिए करना क्या है आपको, ये जो मैंने कपड़ा लिया है इस कपड़े की जो चौड़ाई है इसको, ये बिल्कुल प्लेन है, सिंगल है, इसको हम करेंगे डबल। डबल करने के लिए देखिए डबल इसलिए किया जाता है फ्रेंड्स, एक तो इसमें मजबूती आ जाती है क्योंकि नीचे जो पैच लगेगा डबल कपड़ा हो जाएगा, और ऊपर से इसमें जो सेकंड काम है ये देखिए इसको आपने इस प्रकार से पकड़कर सीधी सिलाई लगानी है, और सिलाई लगाने से इसमें आपको मजबूती के साथ साथ ये देखिए जो धागे हैं वो भी सारे अंदर चले जाएंगे और बहुत आसानी से इस प्रकार से इसमें सिलाई लग जाएगी। ये सिलाई लगाने के बाद फ्रेंड्स इस पैच को कैसे लगाना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए स्टेप मैंने बना लिया है और ये इसकी वो डबल भी मैंने कर लिया है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसको इसके नीचे लगाना कैसे है। ये देखिए ये है इसका घेरा और हमें ये जो स्टेप लगाना है यहाँ से इसको हम स्टार्ट करेंगे। देखिए इसको लगाना बिल्कुल आसान है। ये देखिए नीचे से ये ओपन है, इसको इस प्रकार अंदर की तरफ थोड़ा सा फोल्ड कर लेंगे इस प्रकार से, एक बार यूँ फोल्ड करा और दूसरी बार इसको मैंने यूँ फोल्ड कर लिया, फोल्ड कर लिया। अब इसको बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में यहाँ पर आपको इस प्रकार से रखना है और नीचे जो निशान लग रहा है यहाँ से मैं सिलाई स्टार्ट करूँगा और बिल्कुल किनारे किनारे पर ये सिलाई मेरे को लगानी है। और ये सिलाई जहाँ तक स्टेप आ रहा है वहाँ तक लगा दें, क्योंकि फ्रेंड्स ये थोड़ा छोटा भी पड़ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमने ऊपर इसमें अभी गला भी बनाना है। तो बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में सिलाई कैसे लगानी है आपको मैं दिखाता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए स्टेप है ये, इसको मैंने इस प्रकार से अंदर की तरफ फोल्ड कर लिया है और इसको बिल्कुल बीचों बीच यहाँ पर रखा है मैंने। और ये जो मैंने निशान लगाया था इसका जो कट रखना है नीचे से हमने यहाँ पर सेंटर में रखते हुए, अब यहाँ से आपको जो सिलाई आपने पहले लगाई थी किनारे की, उसी सिलाई के ऊपर आपको दोबारा सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स ये देखिए इस पैच को मैंने इस प्रकार से लगा लिया है, बहुत इजी है। अब ये देखिए दूसरा जो पार्ट है, अब इसको आपको इसके बिल्कुल सामने रखना है। ये जो मार्क से मार्क आप मिला लें इस प्रकार से, और बहुत आसान तरीके से जैसे आपने ये सिलाई लगाई है उसी प्रकार से आपको ये सिलाई लगानी है। या पाइपिंग बिल्कुल आमने सामने हो इसके, और बहुत आसान तरीके से फ्रेंड इसको नीचे रखते हुए आपको यहाँ से सिलाई शुरू करनी है और बिल्कुल साथ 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 पाइपिंग को आपस में मिलाते हुए सीधी सिलाई आपको निकाल देनी है और बहुत आसान तरीके से आपका नीचे ये पैच लग जाएगा। और फ्रेंड्स ये सिलाई लगाने के बाद इसमें जो गला है हम गला बनाएंगे और नेक्स्ट जो भी प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए दूसरी सिलाई भी इसके अंदर मैंने लगा ली है, दोनों पार्ट अटैच हो चुके हैं। नीचे से हमारा जो कट है वो भी बन चुका है और अब इसमें फ्रेंड्स बनाना हमने गला। ये देखिए गले की मैंने ऑलरेडी कटिंग कर रखी है, बिल्कुल सिंपल तरीके से ये पान गला आपको दिख रहा होगा। इसको जैसे हम नॉर्मल गला बनाते हैं उसी प्रकार से ये गला यहाँ पर बन जाएगा। और फ्रेंड्स ये गला जब बन जाएगा, आप जैसे यहाँ से थोड़ा अलग है, आप इसको पहले थोड़ा अटैच कर लें आपस में ताकि ये कपड़ा इधर से हिले नहीं। और पान गला जैसे बनाया जाता है नॉर्मल तरीके से आप इसको बना लो। और फ्रेंड्स गला कैसे बनता है इस सब्जेक्ट पे भी हमने काफ़ी सारी video बना रखी है, आप देख सकते हो कि गला कैसे बनाया जाता है। और फ्रेंड्स गला बनाने के बाद फिर इसमें हम लगाएंगे पाइपिंग, और पाइपिंग कैसे लगाई जाती है वो मैं आपको बता दूंगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो गला मैंने बना लिया है। गला बनाने के बाद अब इसके अंदर जो सूनापन लग रहा है फ्रेंड्स, अब वो सूनापन हम दूर करेंगे इसका पाइपिंग से। तो पाइपिंग देखिए दोस्तों, ये मैंने एक ले रखी उरेब पट्टी, यानी कि जब हम कपड़े को तिरछा काटते हैं तो वो हो जाता है उरेब। इसमें तो पाइपिंग लगाना बिल्कुल आसान है क्योंकि इसमें हमने ली है सीधी पट्टी, लेकिन जब भी आपने गले में पाइपिंग लगानी है और तो फ्रेंड्स गले में जो पाइपिंग लगती है, हालांकि इस सब्जेक्ट पे भी हमने video बना रखी है पाइपिंग कैसे लगाई जाती है, मैं फिर भी आपको दोबारा बता देता हूँ। कभी भी आपको सीधा कपड़ा नहीं लेना। ये देखिए, ये जैसे कपड़ा बिल्कुल सीधा है, बिल्कुल स्ट्रेच नहीं हो रहा, कपड़ा आपको हमेशा तिरछा लेना है। देखिए ये देखिए जैसे कपड़ा स्ट्रेच हो रहा है, इसी प्रकार से मैंने स्ट्रेच कपड़ा लिया है। अब पाइपिंग लगाने के लिए क्या करना है, ये देखिए ये जो कपड़ा स्ट्रेच है, लगभग चौड़ाई लेनी है आपको डेढ़ इंच। इस कपड़े को आपने रखना है, ये देखिए सूट को कर लेना उल्टा, और लगभग यहाँ पर आधा इंच के करीब मार्जिन देते हुए यहाँ पे बिल्कुल किनारे किनारे पर आपको सिलाई लगानी है। और ये सिलाई कैसे लगेगी, आइए चलते हैं मशीन पर। तो फ्रेंड्स इस तरह से सिलाई लगाने के बाद अब ये देखिए आपको बहुत इजी है, ये जो कपड़ा है इसको सारे को आपने अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। और अब आपको ये देखिए बिल्कुल बारीक पाइपिंग नज़र आ रही होगी और बिल्कुल जड़ में यानी बिल्कुल किनारे पर आपको सिलाई लगानी है। ये देखिए अब मार्जिन को अंदर करते जाना है और इस तरीके से आपकी बहुत आसान तरीके से पाइपिंग निकल जाएगी। फ्रेंड्स आप देख सकते हो गले में मैंने पाइपिंग इस प्रकार से लगा दी है। पाइपिंग लगाने के बाद अब इसके अंदर का जो ये मार्जिन है फ्रेंड्स आप देख सकते हो यहाँ पर आपको हल्के हल्के से कट लगाने हैं, क्योंकि जो कपड़ा उठा हुआ आपको नज़र आ रहा है, जब हम यहाँ पर कट लगा देंगे तो कपड़ा आराम से अपनी जगह बना लेगा और अपनी जगह स्थिर भी हो जाएगा। कपड़ा अगर ज़्यादा बड़ा है तो ये देखिए इसको थोड़ा सा आप इस प्रकार से कटिंग कर लें।
अब फ्रेंड्स करना क्या है आपको, अब ये जो कपड़ा आपको दिख रहा है इस कपड़े को आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है और फोल्ड करके आप यहाँ पर सिलाई भी लगा सकते हो, या फिर आप चाहो तो ये देखिए इस प्रकार से फोल्ड करके यहाँ पर आप तुरपाई भी कर सकते हो। ये सारा का सारा जो मार्जिन अंदर की तरफ आपका चला जाएगा और बहुत ही आसान तरीके से आपकी जो पाइपिंग निकल आएगी। फ्रेंड्स इतना काम करने के बाद अब देखिए इसमें जो अगला काम है, गला बन चुका है, पाइपिंग लग चुकी है। एक अच्छा लुक देने के लिए आपको मैं दिखाता हूँ फ्रेंड्स, इसमें आप अपनी चॉइस के ना कोई से भी बटन लगा सकते हो। ये देखिए मेरे पास मैंने रेड कलर के बटन लिए हैं, एक बटन तो बिल्कुल गले के नीचे लगेगा, एक बटन लगेगा फ्रेंड्स इसमें इस कट पर, ये देखिए एक बटन लगेगा बिल्कुल बीचों बीच, यानी इन दोनों की जो दूरी है ये बीच में आ रही है, और एक बटन इधर लगा देंगे, एक इधर लगा देंगे। बटन लगाने से इसका जो लुक है और भी अच्छा आ जाएगा और बहुत ही फिनिशिंग से इस प्रकार से गले में पाइपिंग लग गई और हमारा फ्रंट ओपन जो स्लीट है, जो कुर्ता है वो भी हमारा तैयार हो जाएगा। रही बात नीचे से, यहाँ से यहाँ से भी फ्रेंड्स आप चाहो तुरपाई कर सकते हो और बाद में इतना तो नीचे से फोल्ड हो ही जाना है। और इस प्रकार से फ्रेंड्स आपका जो है आगे का जो पार्ट तैयार हो जाता है। इसके बाद बिल्कुल सिंपल तरीके से जैसे सूट बनता है आपको सूट बना लेना है और पीछे का गला बनाने के बाद, बाजू लगाने के बाद सूट आपका तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आज की जो video थी इसमें मैंने आपको सिखाने की कोशिश की है कि अब कभी भी अगर आप फ्रंट ओपन स्लीट वाला कुर्ता बना रहे हो तो आपको कैसे पाइपिंग लगानी है। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.